हीरे की तरह आपकी किस्मत भी चमकने लगेगी। अगले साल 2018 में हर कोई आपकी किस्मत को देखकर हैरान हो जाएगा। आपको अपने पास एक डायमंड रखना है, लेकिन वो डायमंड कैसा होना चाहिए और इसका फायदा आपको कैसे मिलेगा, आज जानते हैं। साथ ही आपको याद दिला दूं कि बस एक दिन बाकी है, परसों से अगले साल का स्पेशल शुरू हो रहा है। हमारा साल 2018 स्पेशल 26 दिसंबर से शुरू होकर 7 जनवरी तक चलेगा, इसलिए शो देखते रहिए। अभी डायमंड की बात, आज आपको वो तरीका बताऊंगी जिससे डायमंड आपकी किस्मत चमकाएगा। एक छोटा सा हीरा आपकी जिंदगी पलट कर रख देगा। साथ ही आपको लकी डायमंड ज्वेलरी की शॉपिंग भी दिखाऊंगी और आज आपको हीरे का शुभ और अशुभ भी बताऊंगी, जिसके लिए आपके लिए हीरा नुकसानदायक है या नहीं है, किसके लिए फायदेमंद है, ये सब जानेंगे। और मैं जानती हूँ कि आप सभी को हीरा बहुत पसंद है, इसीलिए शो ज़रूर देखिएगा। शो पर आगे बढ़े इससे पहले आपको आज का पहला महा उपाय क्या है ये बता देते हैं। क्या आपकी प्रॉपर्टी नहीं बन रही है? जहां पहले थी वहीं के वहीं खड़े हैं और लोग देखते ही देखते आगे बढ़ गए। किसी भी थर्सडे को बाजार में जल बाजार से जल कुंभी ले आएं, पीले कपड़े में बांध कर घर में कहीं लटका दें, लेकिन इसके बारे में ना किसी से कहें ना इसको बार बार छुएं। हफ्ते में एक बार इसको बदलकर नई कुंभी को ऐसे ही बांध दें। सेवन थर्सडेज ऐसा करें, सच्चे मन से करके देखिए, ईश्वर ने चाहा तो आपकी संपत्ति में बढ़ोतरी जरूर होगी। मैं आपको जेम्स के बारे में अक्सर बताती हूँ, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं आपको हीरे के बारे में कुछ ना बताऊं? सबसे पहले जानते हैं कि राशि के हिसाब से किसे हीरा धारण करना चाहिए और किसे बचना चाहिए। अब मेष राशि वाले लोग हीरा पहने या ना पहने, हीरा कभी भी इनको धारण नहीं करना चाहिए। धन और साझेदारी में मुश्किलें आएंगी, पति पत्नी में अलगाव पैदा करेंगी। वृषभ राशि वाले हीरा पहने या नहीं पहने, इन लोगों को हीरा धारण करना अच्छा रहता है, आयु वृद्धि के लिए शुभ होता है, स्वास्थ्य में भी सुधार आता है। मिथुन राशि वालों की अगर हम बात करें कि वे इन्हें डायमंड पहनना चाहिए या नहीं, हीरा पहनने से धन और भाग्य में वृद्धि होगी, बुद्धि तेज होगी। अब कर्क राशि वालों का क्या डिसीजन है, इनको हीरा धारण नहीं करना चाहिए, माता पिता के स्वास्थ्य को नुकसान होगा। सिंह राशि वाले हीरा पहने या ना पहने, हीरा ना धारण करें, इससे लोगों से अपमानित होना पड़ सकता है, बहनों के लिए कष्टदारी होगा। कन्या राशि वाले हीरा पहने या ना पहने, हीरा पहनने से भाग्य अच्छा होगा आपका, धन में वृद्धि होगी, पढ़ाई भी अच्छी होगी। अभी मैंने सिर्फ छह राशियों की बात करी है, बाकी की बची हुई छह राशियों को हीरा पहनना है या नहीं आइए बाद में बताएंगे।
अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या लंबा वक्त बीतने के बाद भी आपकी शादी नहीं हो रही है? थर्सडे के दिन भगवान की पूजा के बाद केसर का तिलक लगाएं। अगर केसर नहीं हो तब हल्दी का तिलक भी लगा सकते हैं। इससे आपका गुरु मजबूत होगा और आपकी शादी की बात पक्की हो जाएगी। मुझे याद है मैंने छह राशि वालों को डायमंड पहनना है या नहीं, पहनने से क्या फायदा होगा, नुकसान होगा, ये बताया। अब बची हुई छह राशि वालों को भी जानकारी दे देते हैं। तुला राशि वाले हीरा पहने या ना पहने, हीरा रत्न पहनना आपके लिए कल्याणकारी होगा। आपकी उम्र, सेहत सब तरीके से आपके लिए अच्छा रहेगा। धन और सुख में समृद्धि वृद्धि होगी। वृश्चिक राशि वाले पहने या ना पहने, आप पहनेंगे तो पत्नी को शारीरिक कष्ट होगा, कारोबार में घाटा होगा, पार्टनर से कलेश होगा। धनु राशि वालों को हीरा पहनना चाहिए या नहीं, ज्योतिषी सलाह में हीरा धारण करें। मकर राशि वाले पहने या ना पहने, हीरा धारण करना राजयोग की निशानी होगा। शुक्र सुख शांति और हर तरह से प्रमोशन, पैसे में लाभ ही लाभ देगा। कुंभ राशि वाले पहने या ना पहने, आप लोगों के लिए हीरा शुभ रत्न है। धन दौलत में वृद्धि होगी, गाड़ी का सुख मिलेगा, माता की उम्र लंबी होगी, धन भी मिलेगा, पिता को सुख स्वास्थ्य धन मिलेगा, अचानक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। और आखिरी राशि मीन राशि वाले हीरा पहने या ना पहने, हीरा रत्न ना पहने। हीरा पहनने से सेहत को नुकसान होगा, शरीर में बीमारियां पैदा होंगी, बहन का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, संबंधों में खटास आएगी। हीरा हर फीमेल को जान से ज्यादा प्यारा होता है, लेकिन ये हीरा खरीदना आसान नहीं है। ज्वेलरी मार्केट में हीरे के कई ऐसे डिजाइन मौजूद हैं और आप कंफ्यूज ना हो, इसीलिए जरूरी है पहले से होमवर्क कर कर जाएं। तो आपका होमवर्क मैं करा देती हूँ।
डायमंड्स की बात कर रहे हैं तो मार्केट में क्या कुछ खास है वो आज आपको दिखाते हैं। अनमोल ज्वेलर्स में हम आए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी वैरायटी के डायमंड सेट्स, रिंग्स, पेंडेंट्स हम आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले सबसे हैवी डायमंड से शुरुआत करते हैं। सेट ये आप देख सकते हैं राउंड डायमंड सेट है जिसमें रोज गोल्ड है और साथ ही व्हाइट डायमंड्स भी हैं। इसमें देख सकते हैं आप कि राउंड डायमंड्स हैं, साथ ही रोज कट्स हैं। शेप जो दी गई है और ये पूरा फ्लावर की तरह जो ये डिजाइन यहाँ पर दिया गया है बेहद खास है। तो ये इस तरह का सेट है राउंड सेट, जिसको आप पार्टी में जा रहे हैं तो एथनिक के साथ भी कैरी कर सकती हैं, साथ ही इसको आप मॉडर्न वेयर पहन रही हैं उसके साथ भी वेस्टर्न वेयर के साथ भी कैरी कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत ये सेट है। उसके साथ साथ अगर आपको कुछ चोकर स्टाइल में चाहिए येट हैवी चाहिए तो एक और सेट यहाँ पर मौजूद है, वो आपको दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा हैवी डायमंड सेट है, ये चोकर सेट है। इसमें जो पूरा डिजाइनिंग आप देख सकते हैं कि बहुत ही बारीकी से पूरा डायमंड की डिजाइनिंग है। यहाँ पर रोज का डायमंड्स लगाए गए हैं और ये टैंजानाइट ये आपको नजर आ रहा है यहाँ पे। सो ये बहुत ही खूबसूरत सेट है। अगर आप किसी वेडिंग में जा रही हैं या फिर आपकी खुद की शादी है तो भी आप इस तरह के सेट जो है वो कैरी कर सकती हैं। उसके साथ ही अगर आपको बहुत ज़्यादा हैवी सेट नहीं चाहिए, थोड़ा लाइट चाहिए, पेंडेंट की तरह को चाहिए, तो ये एक बहुत ही शानदार सेट यहाँ पर मौजूद है। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा पेंडेंट है। इसमें यहाँ पे ये सेमी प्रेशियस स्टोन्स हैं और ये आ, इनको आप चेंज भी कर सकते हैं, ये चेंजेबल भी है। इसको निकाल के अगर आपको चाहिए कि आपको यहाँ पे रेड सेमी प्रेशियस स्टोन लगाना है तो उस तरह का स्टोन भी लगा सकते हैं। साथ ही इसकी इयररिंग्स में आप देख सकते हैं कि किस तरह से आप चेंज कर सकती हैं। ये भी यहाँ पे जो सेमी प्रेशियस स्टोन्स हैं इसको आप चेंज कर सकती हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही खास सेट है कि आपको अगर मैचिंग अपने कपड़ों के साथ चाहिए तो वो भी आप इस सेट के साथ कर सकती हैं। उसके साथ एक और आपको लाइट पेंडेंट दिखाते हैं, वो भी ये बहुत ही आपको देख सकते हैं आपकी वेस्टर्न वेयर के साथ भी ये बहुत ही अच्छा जाएगा। आप किसी कॉकटेल पार्टी में जा रही है, इवनिंग पार्टी है, तो उसमें बहुत ही खूबसूरत ये सेट लगेगा, क्योंकि इधर आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये सेमी प्रेशियस स्टोन है और यहाँ पे जो रोज गोल्ड का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है और जो कट्स दिए गए हैं वो बहुत ही खास है और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। उसके साथ थोड़ा सा एथनिक होते हुए भी आपको ये पेंडेंट एक दिखाते हैं, जिसमें आप देखिए कि बहुत ही खूबसूरत डायमंड्स यहाँ पर हैं, एमरल्ड है, पर्ल है और साथ ही रूबी। सो उन सबका कॉम्बिनेशन बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये इस तरह का ब्रेसलेट आप देख सकती हैं। यहाँ पर ये जो राउंड शेप में, बॉल शेप में जो डायमंड्स लगे हुए हैं, सो ये आपके हाथ में जब आप पहनती है तो बहुत ही अलग और बहुत ही मॉडर्न लुक ये ब्रेसलेट देता है। उसके साथ टैंजानाइट आजकल काफी इन है, सो टैंजानाइट भी डायमंड्स में यूज किया जा रहा है। ये पूरा टैंजानाइट है और उसके साथ साथ यहाँ पर डायमंड्स का यूज किया गया है और ये बीच में एमरल्ड है, तो ये भी आपको एक बहुत ही अलग लुक देता है। इस तरह का भी अगर ब्रेसलेट आप पहन रही हैं, तरह का भी इयररिंग आप कैरी कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो इयररिंग्स हैं यहाँ पे ड्रॉप डायमंड्स का इस्तेमाल किया है, ये पूरे ड्रॉप डायमंड्स हैं जो बहुत ही खास लुक देते हैं एक, और उसके साथ साथ ये रोज गोल्ड का इस्तेमाल है, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है, बहुत ही अच्छा कट दिया गया है, बहुत ही अच्छे स्टाइल में ये डायमंड्स है। उसके साथ साथ जब डायमंड्स की बात होती है तो रिंग सॉलिटेयर जो होता है उसको हम नहीं भूल सकते। तो एक बहुत ही खास सॉलिटेयर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत सॉलिटेयर है ये, जिससे सच में पता चलता है कि आपने डायमंड पहना हुआ है। सो इस तरह का भी रिंग जो है आप कैरी कर सकती हैं। अगर आपको थोड़ा हैवी में जाना है और जैसा मैंने बताया कि टैंजानाइट काफी इन है आजकल, सो इस तरह की रिंग भी आप कैरी कर सकते हैं, डायमंड प्लस टैंजानाइट। उसके साथ साथ एक और खास आपको कलेक्शन दिखाते हैं। ये कलेक्शन जो है उसमें व्हाइट भी है और साथ ही यहाँ पे येलो डायमंड भी है। सो इस तरह का भी आप ये कैरी कर सकते हैं। हालांकि ये डायमंड्स की अगर प्राइस की बात करें तो ये जो हमने आपको सॉलिटेयर दिखाया इसका करीब 8 लाख इसका प्राइस है। उसके साथ साथ ये जो रिंग्स है इसका प्राइस भी करीब 7 लाख इस रिंग का प्राइस है, क्योंकि जो डायमंड है ये आपको नजर आ रहा होगा, इतना शाइनी डायमंड जो है सो, उसके साथ ही ये जो हमने इयरिंग की बात की थी, इनका भी प्राइस करीब 10 लाख है, 10 लाख के करीब इनका प्राइस है। और ये जो ब्रेसलेट्स हमने आपको दिखाया करीब 6 से 7 लाख में ये ब्रेसलेट्स आपको मिल जाएंगे। उसके साथ ही ये जो पेंडेंट और इयरिंग का जो सेट हमने दिखाया है जिसमें आप चेंज कर सकते हैं सेमी प्रेशियस स्टोन, उसमें करीब 6 से 7 लाख इसका प्राइस है। हैवी सेट्स की तरफ जाएंगे तो ये जो हैवी सेट्स हैं, इस, अ, जो राउंड सेट हमने आपको दिखाया इसका प्राइस करीब 30 लाख के करीब इसका प्राइस है विद इयरिंग्स। और ये चोकर की बात करें तो करीब 24 से 25 लाख इसका प्राइस है विद इयरिंग्स। तो इस तरह के कुछ डायमंड सेट्स हैं जो काफी इन है और ये पूरा जो कलेक्शन है अनमोल ज्वेलर्स का बहुत ही ज्यादा खास है।
साथ ही आपको याद दिला दूं, बस एक ही दिन बाकी है, परसों से अगले साल का स्पेशल शुरू हो रहा है। हमारा साल 2018 स्पेशल 26 दिसंबर से शुरू होकर 7 जनवरी तक चलेगा, इसलिए शो देखते रहिए। हीरे का रत्न ज्योतिष में खास महत्व रखता है। जैसे मैंने आपको पन्ने के बारे में बताया था, वैसे ही आज हीरे के बारे में बताऊंगी। ये हीरा कमाल का रत्न है, आज आप जानेंगे तो हैरान हो जाएंगे। हीरे के बारे में कहा जाता है कि हीरा जितना अधिक भारी होगा उतना ही वो लाभकारी होगा। हीरा बेहद कीमती होता है, लेकिन एक छोटे से दोष के कारण हीरे की कीमत में जमीन आसमान का अंतर आ जाता है। वृषभ राशि और तुला राशि के जातकों के लिए हीरा धारण करना अच्छा माना जाता है। अब हीरे के फायदे सुनिए। जो व्यापार, फिल्म और आर्ट की फील्ड में सफलता हासिल करना चाहते हैं वो हीरा धारण कर सकते हैं। संबंधों में मधुरता के लिए, लव रिलेशनशिप के लिए हीरा अच्छा माना जाता है। पढ़ाई की परेशानी हो या शादी में रुकावट हो तो हीरा धारण करना लाभकारी साबित हो सकता है। सेहत के लिए भी फायदेमंद बताया जाता है। हीरा धारण करने से उम्र लंबी होती है। डायबिटीज और आंखों की बीमारी में भी हीरा पहनना अच्छा माना जाता है, लेकिन डॉक्टर से इलाज कराते रहें। साथ में आप ये कर सकते हैं। कैसे करें हीरा धारण? अंगूठी या हार के रूप में हीरा पहना जाता है। ज्योतिष प्रभाव के लिए हीरा अंगूठी में जड़वा कर शुक्रवार के दिन पहनना चाहिए। हीरे के दूसरे उपरत्न, हीरा एक बेहद महंगा रत्न माना जाता है। अगर हीरा ना खरीद पाए तो इसकी जगह आप जरकन, फिरोजा, ओपल या कुरंगी जैसे रत्न भी धारण कर सकते हैं। ये भी उपरत्न भी हीरे के समान ही फल देते हैं। शो में अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त हो गया है। आमदनी नहीं बढ़ रही है, बहुत कोशिश करके भी जहां थे वहीं हैं, तो आप जो भी कमाएं उसका 10वां हिस्सा गरीबों को भोजन या कन्याओं को भोजन और कपड़े लत्ते के लिए दें। कन्याओं की शादी, धर्म स्थानों को बनाना, इस काम में खर्च करिए। देखिए आपकी आमदनी कितनी जल्दी बढ़नी शुरू हो जाएगी। लेकिन 10वें हिस्से से अधिक खर्च करने पर आमदनी बढ़ने की बजाय घटने लगेगी। कहते हैं ना, हर काम लिमिट में किया जाए तो बढ़िया होता है। और एक बात याद रखिए, कभी भी ज़रूरत में हो तो कोई उसकी मदद ज़रूर करें, आपके बहुत काम आएगा।
हीरा हमेशा लाभ दे ये ज़रूरी नहीं, हीरा नुकसान भी पहुंचा सकता है, इसीलिए फटाफट मैं आपको कुछ सावधानियों के बारे में बता देती हूँ। बिना ज्योतिष की सलाह के केवल फैशन और दिखावे के लिए हीरा ना पहने। डायबिटीज़ या ब्लड से जुड़ी समस्या हो तो भी हीरा ना पहने। उम्र में 21 साल के बाद और 50 के पहले का हीरा पहनना अच्छा होता है। हीरा पहनने से शादीशुदा जिंदगी में समस्याएं जो हैं अचानक बढ़ सकती हैं। हीरा जितना ज़्यादा सफ़ेद होता है उतना ही अच्छा होता है। दाग वाला या टूटा हुआ हीरा आपकी साख को, आपकी रिस्पेक्ट को कम करेगा, दुर्घटना की वजह भी बन सकता है। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप की। क्योंकि आज हीरे के ऊपर हैं तो आपको हीरे पर एक खास टिप दे देती हूँ। बहुत सारे लोग हीरे को इस उंगली में पहनते हैं। एक्चुअली ये जो उंगली है इसमें मंगल और सूर्य दोनों की अंगूठी को धारण किया जाता है। तो अगर आपको हीरे के परफेक्ट इफेक्ट्स चाहिए तो आप चाहे हीरा छोटा भी पहने लेकिन अंगूठे में पहने। अंगूठे में हीरा पहनने के परफेक्ट रिजल्ट्स आपको मिलने लग जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे शुक्र का पर्वत होता है, इसलिए अंगूठे में हीरा पहनने से आपको इसके ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं। चलिए शो में आगे बढ़ते हैं और आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या आमदनी से अधिक खर्चा होता जा रहा है? आपके कंट्रोल में ही नहीं है। आप ध्यान रखिए कि आपके घर में कोई नल लीक ना होता हो, अगर पानी ना टपकता हो, और अगर कहीं दूध रखा हो, चाय उबलनी हो तो दूध गिरना नहीं चाहिए, वरना आमदनी से ज़्यादा खर्चा होने की संभावना रहती है। फेसबुक पर स्नेहल ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। स्नेहल ये जानना चाहते हैं कि सपने में शिवलिंग, माँ दुर्गा की मूर्ति, गोल्डन फिश दिखाई देते हैं, इसको दूर करने के उपाय क्या हैं? स्नेहल, सपने में अगर शिवलिंग दिखता है तो ये अच्छी बात है, इसका मतलब आपको गरीबों को दान देना चाहिए, खास तौर पे जल का, पानी का दान कीजिए। सपने में फिश दिखती है तो ये समृद्धि का प्रतीक है, अच्छा साइन है, और माँ दुर्गा दिखना मतलब कि आपके एनिमीज, आपकी नेगेटिविटी खत्म होगी। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल, आपके फ्यूचर की बात। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से झटपट जानिए। सबसे पहले मेष राशि वालों की बात। शाम को पार्क में टहलने जरूर जाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 63%। वृषभ राशि के लोग, गाय की सेवा खूब सच्चे मन से करें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 61%। मिथुन राशि के लोग, घर के मंदिर को आप बिल्कुल साफ सुथरा रखें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 65%। कर्क राशि के लोग, चावल बिल्कुल भी ज्यादा ना खाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। सिंह राशि के लोग, लाल चीज का दान कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 64%।
कन्या राशि के लोग, आप कल गरीब लोगों को कंबल दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। तुला राशि के लोग, गायत्री मंत्र का पाठ कल करें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 71%। वृश्चिक राशि के लोग, शिवजी पार्वती जी की पूजा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। धनु राशि के लोग, अंकुरित अनाज खाइए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 55%। मकर राशि के लोग, गुड़ की गचक खाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 62%। कुंभ राशि के लोग, गणेश जी की पूजा कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 59%। मीन राशि के लोग, गरीबों को दूध दान में दीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। आइए शो के आखिर में अब आपको आज का पांचवा महा उपाय क्या है ये भी बता देते हैं। क्या अचानक पैसे मिलने के हालात बनते हैं लेकिन पैसा नहीं मिलता? गोपी चंदन की 9 डलियां लेकर केले के वृक्ष पर टांग देनी चाहिए। याद रखिएगा, ये चंदन पीले धागे से ही बंधा होना चाहिए। ऐसा आपको 7 हफ्ते लगातार करना है। हफ्ते में कोई भी एक दिन तय कर लीजिए, कुछ वक्त में आपको फायदा दिखने लगेगा। आपको याद दिला दूं कि बस एक दिन बाकी है, परसों से अगले साल का स्पेशल शुरू हो रहा है। हमारा साल 2018 स्पेशल 26 दिसंबर से शुरू होकर 7 जनवरी तक चलेगा, इसलिए शो देखते रहिए। कल क्रिसमस है, साल खत्म होने से पहले बेहद शुभ दिन। कल आपको कुछ ऐसी मोमबत्तियों के बारे में बताऊंगी जो आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगी, साथ ही आपके बच्चों को खुशी देने वाली जानकारी भी होगी। अभी चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।